हेलो गाइस, बेटा आज का सेशन और इसके बाद वाला सेशन मैं अपनी एक्सरसाइज तो कंप्लीट कर लेंगे, बट ये दोनों सेशन अच्छे खासे इंपॉर्टेंट है। कुछ सिंपल क्वेश्चन है, कुछ बहुत अच्छे क्वेश्चन है। इसमें मैं दो आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी कराने वाला हूं। बेटा पहले आप लोग फटाक से क्वेश्चन नंबर थर्टीन को एक बार पॉज करके ट्राई कर लीजिए। आपको लास्ट टाइम में मैंने कहा था अगर आपने नहीं किया है तो कोई बात नहीं, अभी भी आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन को एक बार पॉज करेंगे हम लोग और एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करेंगे। चलिए क्वेश्चन थर्टीन को समझते हैं। D is a point on side BC of a triangle ABC। बेटा डायग्राम नहीं दिया हुआ है तो मुझे डायग्राम खुद से बनाना पड़ेगा। कोई भी रैंडम ट्रायंगल बना लिया बेटा मैंने एबीसी। अब क्या बोला इसमें, D is a point on side BC था ना, हाँ कोई तो भी पॉइंट है बेटा, बिल्कुल दिया हुआ नहीं कि मिड पॉइंट है, तो मे बी मैंने ये वाला पॉइंट ले लिया है डी। अब आगे क्या दिया हुआ है, सच that ADC और BAC equal है। एडीसी और BADC और BAC angle equal है मेरा, मतलब ये वाला एंगल और ये पूरा का पूरा एंगल मेरा ऐसा इक्वल है। तो देखो मैंने गिवन में तो ये लिख दिया angle ADC equals to angle BAC, मुझे गिवन है। अब मुझे प्रूफ क्या करना है बच्चा, मुझे प्रूफ करना है C A square C B C D के बराबर होगा। सी ए का square is equal to C B into C D होगा, ठीक है। अब देखो गाइस, अब आप लोगों को पहले पहले भी इस चीज़ का हिंट दिया है, ऐसा कुछ रहा है मतलब सी पी सी टी का फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इधर उधर करके आता है। तो बेटा मैं गया कहाँ पे, मैं गया पहले रफ सेक्शन में, ये मेरा रफ सेक्शन है, ठीक है ना, इसको हटा दूंगा समझाने के बाद में। मुझे वैसे प्रूफ क्या करना है, C A square equal to C B into C D proof करना है। एक सी ए को यहाँ लेके आ जाता हूँ, या सी बी या सी डी को नीचे यहाँ लेके आ जाता हूँ। देखिए तो C A by C D equal to C B by C A. अगर मैं ये भी प्रूफ कर दिया तो मैं ये इसको यहाँ मल्टीप्लाई करूंगा, ये यहाँ मल्टीप्लाई करूंगा, मेरा आंसर आना शुरू हो जाएगा। अब देखो, अब ये करना है तो ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल चाहिए मुझे, यानी यहाँ से कौन सा आ रहा है, यहाँ से सी ए बी आ रहा है, यहाँ से सी ए डी ट्राइंगल कुछ आ रहा है मेरा, ठीक है। तो मुझे ये दोनों ट्राइंगल तो सिमिलर प्रूफ करना है, कौन से कौन से, सी ए बी और सी ए डी को। तो बच्चा ये देखो मैं यहाँ पे सोल्यूशन करता हूँ, solution in triangle C A B and C A D. देख लीजिए अपने वो दोनों ट्राइंगल्स कौन से हैं, पहले तो मैं हटा देता हूँ मैं। सी ए बी मतलब ये पूरा पूरा बड़ा वाला ट्राइंगल और सी ए डी मतलब ये छोटू वाला ट्राइंगल अंदर का।
ठीक है। देखिए इन दोनों में एंगल सी तो मेरा कॉमन है पहले तो, तो यहाँ का सी ए बी में क्या हो जाएगा, A C B equal to C A D का एंगल हो जाएगा ए सी डी, ए सी डी, ये एक मेरा कॉमन है, चलो ठीक है। अब दूसरा क्या है बेटा, सी ए बी ट्राइंगल का एंगल ए मतलब एंगल बी ए सी, और यहाँ का एंगल डी मतलब एंगल ए डी सी मुझे इक्वल दिया हुआ था गिवन। देखो दोनों ट्राइंगल में सिमिलर हो गए, यहाँ का सी तो यहाँ का पे भी सी लिखा मैंने, यहाँ का ए करस्पॉन्डिंग में वहाँ का डी। क्या बचा बच्चा अब यहाँ पे, यहाँ पे बी बचा है और यहाँ पे मेरा ए बचा है, तो ये दोनों ट्राइंगल्स मेरे सिमिलर हो गए। कैसे हो गए बेटा, बाय ए ए क्राइटेरिया हो गए, जैसे ही हो गए। अब मैं सी पी एस टी लिख सकता हूँ इनका। अब देखो C A by C D equals to A B by A C equal to C B by C D भी लिख सकता था मैं बेटा, आ, ए सी बी बाय, अच्छा मैंने कुछ गलत कर दिया, एक सेकंड, एक सेकंड गाइस, है ना, ये मुझे थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, ये इतना चिपका चिपका सबको लिखा हुआ है इसलिए ये बी है मेरा। C A by C D equal to A B by A D is equal to C B by C A. अब देखो मेरे को यहाँ पे कहीं पे भी ए बी और ए डी की ज़रूरत है ही नहीं, तो ये इस चीज़ को मैं हटा सकता हूँ, तो ये नहीं लिखता हूँ मैं, मान लीजिए इज इक्वल टू ये by C P S T हो गया। अब क्रिस क्रॉस किया तो सी ए इंटू सी ए यानी सी ए का स्क्वायर हो गया is equal to C B into C D, हो गया मेरा प्रूफ। देखो ये जो दिया हुआ रहता है ना कभी भी, इससे इधर उधर करके ट्राइंगल ढूंढ लेना कौन सिमिलर करना है, फिर आपका फट से आ जाएगा। ठीक है, चलो एक बार इसको पॉज करो और जिन लोगों को नहीं जमाता वो लोग इसको एक बार प्लीज फटाक से मेरे लिए सॉल्व कर लो। चलिए अब, अब नेक्स्ट आप लोग आ जाइए एग्जाम्पल नंबर सेवन पे। अभी आपको स्क्रीन पर दिख नहीं रहा हूँ मैं जानबूझ के, आप लोग एक बार एग्जाम्पल नंबर सेवन को पढ़ लीजिएगा, स्क्रीन से पढ़ना है पॉज करके या फिर अपने एनसीईआरटी से। Again a very nice question, इसका डेटा चेंज करके एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। चलो गाइस अब अपन लोग ये सॉल्व करते हैं। बेटा आपको ये डायग्राम दिया हुआ नहीं रहने वाला है तो अपन लोग खुद बनाएँगे। क्या दिया हुआ है, a girl of height 90 centimetre is walking away from the base of a lamp post at a speed of 1.2 metre per second. If the lamp post is 3.6 metre above the ground, find the length of a shadow after 4 second. ज़्यादा कुछ एकदम से समझा नहीं होगा शायद से, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो एक ये लैम्प पोस्ट है, ठीक है, ये अपना ग्राउंड है। अब एक बंदी है, ये यहाँ पे चिपक के इस पर खड़ी थी यहाँ पे, और वो बंदी ने चलना शुरू किया, 4 सेकंड बाद चलते चलते वो यहाँ पे आ गई मे बी, ठीक है। अब मुझे बताना है कि इस बंदी की शैडो कितनी की लेंथ क्या रहेगी। देखो ये मतलब ये लेंथ मुझे बताना पड़ेगा, समझा। चलो अब एक बार आपको डायग्राम आ देता हूँ मैं। ये ग्राउंड है मेरा, ये मेरा वो लैंप पोस्ट था, यहाँ से लाइट आने वाली ऊपर के से, बंदी पहले यहाँ पे थी, चलते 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 मे भी यहाँ तक के पहुँची होगी वो ऐसी, ठीक है।
बेस को हटा देता हूँ मैं। मैं लैम्प पोस्ट मान लिया ए बी है कोई, बंदी है कुछ सी डी और डी ई उसका शैडो होने वाला है मेरा, ठीक है। अब मुझे कुछ कुछ दिया हुआ था वो चीज़ देखता हूँ बेटा। बंदी की हाइट थी जीरो, आ, नाइन्टी सेंटीमीटर, सबको मीटर में कन्वर्ट कर रहा हूँ मैं, तो मेरा देखिए गिवन में मेरा सी डी हो गया जीरो पॉइंट नाइन मीटर। फिर मुझे क्या दिया हुआ था बेटा, हाइट ऑफ, अ, ये था लैम्प पोस्ट 3.6 मीटर, मतलब ए बी हो गया मेरा 3.6 मीटर। स्पीड बंदी की मुझे दी है, स्पीड कितनी दी हुई है, I think 1.2 metre पर सेकेंड दी हुई है, यस 1.2 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब मुझे क्या करने का है बेटा, मुझे निकालना है टू फाइंड डी ई, मुझे डी ई की लेंथ निकालना है, ठीक है। अब देखो बेटा, अच्छा ये टाइम भी तो दिया था, टाइम शायद है 4 सेकंड दिया हुआ था। अब देखो यहाँ से यहाँ की स्पीड भी दी हुई है, टाइम भी दी हुई है, तो आप बी डी फट से निकाल सकते हो। तो पहले हम लोग बी डी निकालते हैं। देखिए जर्नी बी से डी की बंदी की जो है, जर्नी बी डी में स्पीड हमें पता है कितनी है 1.2 मीटर पर सेकेंड, टाइम हमें पता है कितना है 4 सेकेंड है, तो मेरा डिस्टेंस, डिस्टेंस बी डी कितना हो जाएगा 1.2 इंटू फोर, मतलब 4.8 मीटर हो जाएगा। ये देखो ये मेरा कितना हो गया 4.8 हो चुका है। बचा हुआ ये भी मैं लिख लेता हूँ, ये कितना था मेरा 3.6 था और मेरा ये कितना था बेटा, बेटा वन पॉइंट, सॉरी, वन पॉइंट टू नहीं, ये था 0.9, ठीक है। मैंने अब क्या किया है, let D E B equal to X मान लिया है ना, इसको मैंने एक्स मान लिया। अब गाइस देखो, क्या आप लोग ये दो ट्राइंगल को सिमिलर कर पाओगे, ई डी सी और साथ ही साथ में ई बी ए को? तो कैसे बेटा, ए ए से होने वाले, तो कैसे दिखा दो। देखो in triangle A B E and triangle C D E, बेटा यहाँ का एंगल बी और यहाँ का एंगल डी दोनों के दोनों 90 रहने वाले हैं, अपराइट खड़े रहेंगे ना बेटा, 90 डिग्री ईच है। यहाँ का एंगल ई और यहाँ का एंगल ई मेरे कॉमन होने वाला है, तो देखो ए बी ई सिमिलर हो जाएगा आपका सी डी ई से बाय ए ए, ये हो गया। अब सी पी एस टी लिख रहा हूँ बच्चा लोग मैं, तो देखिए A B by C D is equals to B E by D E equals to A E by C E. But अगर आप देखोगे बच्चा लोग तो आपको ये ए ई और सी ई का काम ही नहीं है, तो वो नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा। तो ये हटा दिया, ये हो गया सी पी एस टी से। अब देखो ए बी की वैल्यू आई थिंक अपनी कितनी थी, 4.8 थी, नहीं 3.6 थी। सी डी की वैल्यू 0.9 थी, बी ई की वैल्यू 4.8 प्लस एक्स थी और डी ई की वैल्यू भी आपकी एक्स थी। देखो ये वन था, ये फोर था हुआ, क्रिस क्रॉस किया, four x is equal to four point eight plus x, तो three x is equal to four point eight, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई वन पॉइंट सिक्स मीटर्स, खत्म। तो लेंथ ऑफ शैडो कितनी हो गई वन पॉइंट सिक्स मीटर्स हो गई, इम्प्लाइज लेंथ ऑफ शैडो हो गई मेरी वन पॉइंट सिक्स मीटर्स, खत्म। इतना सा क्वेश्चन था मेरा, समझा ना। देखो अपन लोगों ने क्या किया, ये स्पीड इंटू टाइम से डिस्टेंस निकाला, इसको मैंने एक्स मान लिया। अब ये ट्राइंगल और ये बड़े वाले ट्राइंगल को मैंने सिमिलर कर दिया, कैसे किया, ए ए से किया, फिर सी पी एस टी लिख दिया। बेटा यहाँ पे बी पी टी मत लगा देना, देखो बी पी टी अगर लगाओगे ना आप लोग तो ये अपॉन ये is equal to ये अपॉन ये नहीं होता है, रादर ये अपॉन ये is equal to ये अपॉन ये होता था, याद है ना। तो बी पी टी मत लगा देना। मैंने कई बार देखा बच्चे लोग बी पी टी लगाना शुरू करते हैं, सर नाइनटी नाइनटी है, देखो इसका मतलब ये और ये पैरेलल हो जाएंगे मेरे सोच के, बी पी टी लगा देते हैं। नहीं बच्चा, बी पी टी नहीं लगेगा, ठीक है। चलो एक काम करो, पॉज करो इसको और ढंग से सॉल्व करो। बेटा इसके ऊपर डेटा चेंज होकर आपके स्कूल के टेस्ट वगैरह में क्वेश्चन पूछा जाता है इसका, ठीक है। पॉज करके एक बार इसको सॉल्व कर लो। अब नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर एनसीईआरटी के। अगेन अभी तो सिंपल क्वेश्चन है, अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स कॉन्ग्रुएंसी वॉन्ग्रुएंसी थोड़ा सा दिया हुआ है, फट से हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो एक काम करो, क्वेश्चन नंबर सिक्स को पॉज करो, डायग्राम बनाओ, जितना आप लोग कोशिश करके ला सकते हो एक बार लाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो इसको पॉज करो और सब कुछ गिवन टू प्रूफ करके सॉल्व करना है सर। चलिए गाइस अब हम लोग इसको ट्राई करते हैं। पहले तो डायग्राम बना लेते हैं हम लोग। ये ए है, बी सी डी ई, ठीक है। ये बार डायग्राम हो गया। गिवन में क्या है, A B E A C D congruent है, ए बी ई और I think A C D, A C D मेरे ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है। मुझे टू प्रूफ में क्या है, टू प्रूफ में ए डी ई और सिमिलर है ए बी सी से, ए डी ई सिमिलर है ए बी सी से, ठीक है। देखो वैसे ए डी ई और ए बी सी के इसमें एंगल ए मेरा कॉमन आ रहा है, बचाओ मुझे मगजमारी करना पड़ेगा। बेटा देखो जो कॉन्ग्रुएंट है ना उसकी सी पी सी टी से बहुत चीज़ें तुम्हारी निकलने वाली है, ठीक है। अब देखो सोल्यूशन, अब बेटा मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ मैं कैसे करने वाला हूँ। ये वाले ट्राइंगल और ये हरे वाले ट्राइंगल को सिमिलर बेटा मैं एस ए एस से करने वाला हूँ। कैसे कर रहा हूँ देखो अभी आप लोग पहले देखो, थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग में ट्रिकी लग सकता है कि सर रटना पड़ेगा क्या नहीं, आप लोगों को क्लिक हो जाएगी चीज़, इतना कोई बड़ा था नहीं। सोल्यूशन में देखें, triangle A B E congruent है ट्राइंगल ए सी डी से, मुझे गिवन है, मुझे एंगल वैंगल का कोई काम नहीं आ रहा बच्चा लोग इसमें। देखो यहाँ से मुझे ये चीज़ पता चल रही है A E equals to A D है मेरा, implies A E equals to A D C P C T, ठीक है। अब दूसरा देखो, मुझे A B equals to A C भी पता चल रहा है, A B equals to A C ये भी सी पी सी टी है। बस अब देखो ये A B equals to A C को मैंने पलटा दिया, मतलब क्या A C equals to A B लिख दिया मैंने। वो क्यों किया समझेंगे आपको, A C equals to A B, इसको इक्वेशन नंबर टू मार्क कर दिया मैंने। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को मैं डिवाइड कर दिया, तो मेरा A E upon A C equals to A D upon A B हो गया मेरा। देखो मैंने पलटाया नहीं होता ना तो मेरा क्या आता था, A E upon A B equals to A D upon A C, जिसका मेरे को कोई काम नहीं था। बट ये चीज़ अगर ये यहाँ पे और ये यहाँ पे अगर आ जाए तो मेरे को बहुत ज़्यादा काम आ रहा था। तो ये देखो ये मैंने ला लिया कि सर ये अपॉन ये is equal to ये अपॉन ये, और साथ ही साथ में ये एंगल मेरा कॉमन है। तो देखो अपना ट्राइंगल फट से सिमिलर होने वाला है। अब देखिए in triangle A D E and triangle A B C, A E upon A C equals to A D upon A B मेरा पहले ही प्रूव हो चुका है फ्रॉम थ्री। और दूसरा क्या है, angle A equals to angle A मेरा कॉमन है, तो हो गया मेरा। देखो कौन से दो ट्राइंगल के नाम भी दिए हुए थे, triangle A D E similar to triangle A B C हो गया बाय एस ए एस, खत्म। ये देखिए ना मैंने क्या किया है ना, ये अपॉन ये is equal to ये अपॉन ये प्रूफ करके दिखा दिया, और ये एंगल मेरा कॉमन था। अब बेटा वो अपॉन वो इक्वल टू वो अपॉन वो प्रूफ कैसे किया था, सीपीसीटी देखो ये और ये इक्वल थे, ये और ये इक्वल थे, डिवाइड किया, सिर्फ वो उल्टा लिखा था, याद रखना, ठीक है। आगे उससे मेरा आंसर। बेटा देखो ये तीन मार्क का आ जाता है कई बार, दो मार्क का आ जाता है कई बार, दो से तीन मार्क किसमें आता है क्वेश्चन करो, फ्री फंड के मार्क्स देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलो इसको पॉज करो और इसको सॉल्व कर लो आप लोग। अब गाइस जो अपन सेट ऑफ क्वेश्चंस करने वाले they are very important, difficult नहीं है, मुझ पर भरोसा रखो, बट इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा, नियरली सिमिलर पैटर्न पे चीज़ें चलने वाली है हमारी, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल नंबर आप एट पे आ जाइए पहले। बट इसका सोल्यूशन बिल्कुल नहीं देखना है, हम लोग खुद से ही करने वाले हैं, ठीक है। बस आप लोग एक बार क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लीजिए, क्वेश्चन पढ़ने के बाद में डायग्राम गिवन टू प्रूफ उतना कर लीजिए, फिर हम लोग इसको सॉल्व करना शुरू करेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे करो पॉज और एक बार इतना काम करके रखो।
चलिए अब देखते हैं, पहले तो मैं डायग्राम बनाना चाहूँगा, थोड़ा डायग्राम मैं बड़ा बनाऊंगा। अब देखिए मुझे गिवन में क्या क्या है, मुझे दिया हुआ है कि C M and R N are respectively medians of triangle A B C and P Q R. देखिए सी एम अगर मीडियन है मतलब ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल हो गई है, मतलब क्या हो गया A M equals to M B, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सी एन मीडियन था इन्हें P N equals to Q N. चलिए ठीक है, अब आगे क्या दिया हुआ है, और ये भी दिया है ए बी सी और पी क्यू आर सिमिलर है मेरे ट्राइंगल्स, ठीक है, triangle A B C similar triangle P Q R के बराबर। सर कौन से क्राइटेरिया से बेटा सिमिलर दिया हुआ है, प्रूफ नहीं किया मैंने, ठीक है। और बेटा कभी भी ये चीज़ ऐसी दी हुई रहती है ना, मेजरली सी पी एस टी को यूज़ करने के लिए आपको दिया हुआ रहता है, ठीक है। आपको तीन चीज़ें प्रूफ करनी है, आपको पहली चीज़ समझ जाएगी ना तो दूसरा सी पी एस टी आ सकता है आपका शायद से, और तीसरा आपका सिमिलर पैटर्न पे चलने वाला है। I think दूसरा सी पी एस टी वाला है क्या, C M by R N equals to, नहीं दूसरा सी पी एस टी नहीं है बट अच्छा है वो, ठीक है। A M C P N R, A M C P N R, second क्या है मेरा C M R N A B P Q, C M R N A B P Q, और थर्ड सब पार्ट क्या है बेटा मेरा C M B R N Q, C M B R N Q, खत्म, ठीक है। अब गाइस थोड़ा ध्यान से देखना आपको, ठीक है ना बेटा। पहली चीज मुझे क्या सिमिलर प्रूफ करनी है, मुझे ए एम सी और पी एन आर ये सिमिलर प्रूफ करना है, सॉरी ये दोनों सिमिलर प्रूफ करना है मुझे। अब बेटा देखो मुझे क्या क्या दिया हुआ था, ये और ये इक्वल दिए हुए थे, ये और ये इक्वल दिए थे, और दोनों बड़े ट्राइंगल्स मेरे सिमिलर दिए हुए थे, ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल मुझे सिमिलर दिया हुआ था। अब बेटा जो सिमिलर दिया हुआ है ना उसका फायदा उठाते हुए मैं सीपीएसटी जो काम में आने वाले हैं मेरे एएमसी और पीएनआर के लिए वो वो लिखना शुरू करता हूं मैं। देखिए सोल्यूशन, बहुत चीजें देने वाला है सीपीएसटी, तीन एंगल्स इक्वल देने वाला है, तीनों साइड से रेशियो इक्वल देने वाला है, बट मैं पहले वही उठा रहा हूं जो मुझे पहले को सॉल्व करने में हेल्प करेगा। मतलब क्या, देखिए इन ट्राइंगल, अरे इन ट्राइंगल सॉरी, मुझे दिया हुआ है triangle A B C similar to triangle P Q R, ये मुझे गिवन है, ठीक है। अब देखो अगर मैं एंगल ए और एंगल पी को इक्वल, पहले मैं एक काम करता हूँ ट्राइंगल को मार्क करता हूँ, कौन से दो मैं कर रहा हूँ रेफर अभी, ये ए एम सी और मैं पी एन आर को रेफर करता हूँ, ठीक है। अब देखो बच्चा, अगर मैं एंगल ए और एंगल पी इक्वल, वो तो है ही, वो लू काम में आएगा क्या? हाँ सर, ये दोनों एंगल्स इक्वल काम में आ सकते हैं मेरे, तो मैं लिख दिया implies angle A equals to angle P, कहाँ से आया? सी पी एस टी से आया, ठीक है। अब एंगल बी और एंगल क्यू बेटा ये इक्वल है बट मेरे काम में नहीं आने वाले, इसलिए अपने आप को कंफ्यूज करने के लिए भी लिख नहीं रहा हूँ मैं। देखिए एंगल सी और एंगल आर, बेटा ये देखो ये ट्राइंगल के बाहर भी जा रहा है पार्ट, तो मेरे काम का नहीं है, चलो ठीक है ये हटा दिया। अब देखो बच्चा ये एंगल का हो गया, अब साइड्स का देखो, अब मेरा जो साइड का होता है A B by P Q, तो देखिए sir A B by P Q, sir ये तो बाहर जा रहा है पर ठीक है एक बार लिख के चलो आप लोग उतना, is equal to B C by Q R. Sir ये B C by Q R तो ट्राइंगल का थोड़ा भी पार्ट में नहीं आ रहा है, तो ठीक है इसको छोड़ दो, B C by Q R को उड़ा देता हूँ मैं, उसको नहीं लिखता हूँ मैं, is equal to A C by P R हो जाएगा। देखिए A B by P Q is equal to A C by P R, ठीक है। ये देखो ये भी मेरा सी पी एस टी से ही आया है। अब गाइस आपको याद है हम लोग लास्ट ईयर भी करते थे, देखो ये एम मिड पॉइंट है तो ये पूरे ए बी को मैं ट्वाइस ए बी लिख सकता था मैं, तो वही लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे। ए बी की जगह पे क्या लिख रहा हूँ मैं, ट्वाइस ए एम, मैं ट्वाइस बी एम भी लिख सकता था बट देखो मेरा वो ट्राइंगल के बाहर का, इसलिए ट्वाइस बी एम नहीं ट्वाइस ए एम ही लिखा है। और ट्वाइस पी क्यू को मैं ट्वाइस, अरे पी क्यू को मैं ट्वाइस एन पी लिख रहा हूँ, twice N P. I hope आप लोग का एनसीईआरटी खुली, आप डायग्राम देख पा रहे हो बेटा, A C by P R. अब क्यों हुआ बेटा ये चीज़, मैंने ये ए बी को ट्वाइस ए एम और पी क्यू को ट्वाइस एन पी क्यों लिख पाया, वो चीज़ मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि मुझे पता था A M, A M equals to M B and P N equals to Q N मुझे गिवन है, ठीक है। अब जैसे ये हुआ मेरे टू टू कटा, which implies A M by N P equals to A C by P R. ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर, इसको मैंने वन मार्क किया है, इसको मैंने टू मार्क किया है। अब देखो बेसिकली मेरा हुआ क्या है यहाँ पे, A M by N P, देखिए A M by N P equals to A C by P R, ये सेकंड इक्वेशन से आया, और angle A equals to angle P first equation से आया था। देखो दोनों ट्राइंगल्स मेरे एस ए एस से सिमिलर हो चुके हैं। देखो फ्रॉम वन एंड टू मेरा क्या हुआ, ट्राइंगल मेरा ए एम सी सिमिलर हो गया ट्राइंगल पी एन आर से बाय एस ए एस, खत्म। देखो मैं जानता हूँ थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ होगा। देखो बच्चा लोग, मुझे जो दोनों ट्राइंगल्स दिए थे, मुझे ए बी सी और पी क्यू आर सिमिलर दिया हुआ था।
मैंने सीपीएसटी बस उतना ही लिखा अभी जितना मेरे को काम कर रहा। वैसे और चीजें भी लिख सकता था, angle B equals to angle Q, angle C equal to angle R, पर मेरे काम का नहीं था इसलिए मैंने लिखा नहीं। वो होने के बाद बच्चा लोग मैंने क्या किया, मैंने सिंपल सा ये देखो, मैंने, अ, ये एंगल इक्वल्स टू ये एंगल को यूज किया, साथ में ये अपॉन ये इक्वल्स टू ये अपॉन ये लिख लिया। अब ये पूरे को मैंने ट्वाइस ऑफ ये लिखा और ये पूरे को मैंने ये, ये, ये वाले पूरे को मैंने ट्वाइस ऑफ ये लिखा था। देखो दिखाता हूँ आपको सब कुछ आपस में, एक मिनट ये देखो, ये angle A equal to angle P तो बहुत ईजी है। फिर ये A B by P Q equal to A C by P R, ये लिया, देखिए A B by P Q equal to A C by P R ये लिया है। और मैंने बेटा ए बी को ट्वाइस ए एम लिख दिया है, ट्वाइस, हाँ ट्वाइस ए एम लिखा है, और पी क्यू को ट्वाइस एन पी लिखा है। क्यों? क्योंकि वो मिड पॉइंट से। फिर ये टू टू कटेगा, मेरा ये आ जाएगा, फिर ये इक्वेशन और ये इक्वेशन के वन और टू के कारण मेरा क्या हो जाएगा बेटा, दोनों ट्रायंगल्स ऐसे ऐसे सिमिलर हो जाएंगे। ठीक है बेटा, पहले सिर्फ आप लोग इतना सा कर लीजिए, ठीक है, इसको पॉज करके सिर्फ और सिर्फ आप लोग पहले इतना सा कर लीजिए मेरे लिए। अब गाइस आगे देखते हैं, ये देखो ये जैसे ही हो गया मेरा। अब इसका सी पी एस टी लिखा मैंने, मुझे क्या चाहिए, C M by R N चाहिए ना, तो ये देखिए ये और ये तो मेरे को जरूरत पड़ने वाली है, imply C M by R N equals to मुझे A B by P Q चाहिए था। ठीक है, अब देखो मैं यहाँ से ए एम, देखो ए बी का पार्ट था ए एम और पी, क्या कहते हैं पी एन, ठीक है, तो इक्वल्स टू मैं लिखा A B by P N, ये सी पी एस टी हो गया मेरा। देखिए गाइस ये C, sorry, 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 C M by R N is equal to, अरे यार ए एम होना चाहिए, ए बी नहीं है, A M by P N, ठीक है ना, A M by P N. एक बार वापस लिख देता हूँ आप लोगों को, जैसे कंफ्यूजन कुछ ना हो आप लोगों को। ये देखिए C M by R N equals to A M by P N, ये ठीक है। अब बेटा देखो क्या मेरा A M half of A B है, मेरे को ए बी के टर्म्स बनाना है ना, देखो अब यहाँ पे मुझे ए बी और पी क्यू चाहिए था, तो मेरा A M half of A B रहेगा ना मेरा, तो उसकी जगह पर मैं हाफ ऑफ ए बी लिख सकता हूँ मैं, विच ये पहले सी पी एस टी था, तो C M by R N, ये ए एम की जगह पर मैं लिख दिया हाफ ऑफ ए बी, और वैसे ही मेरा पी एन, देखिए अच्छा पी एन क्या हो जाएगा, half of P Q, perfect, plus two half of P Q, ये हाफ और हाफ कट जाएगा, imply C M by R N equals to A B by P Q आप लोगों का आ जाएगा। देखो आपका सेकंड वही था, वो भी प्रूफ हो गया। चलो फट से इस सेकंड सब पार्ट को भी पॉज करके आप लोग सॉल्व कर लीजिए।
अब बेटा ये देखिए, अब मेरा लास्ट सब पार्ट क्या है, मुझे सी एम बी ट्राइंगल और आर एन क्यू, मतलब ये वाला आर एन क्यू ट्राइंगल चाहिए सिमिलर। तो जैसा आपने ये दो लाल ट्राइंगल को सिमिलर किया ना बच्चा, एग्जैक्टली वैसा आपको यहाँ का करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको हिंट दे दे रहा हूँ, आप लोग तब ये वाला एंगल इक्वल्स टू ये वाला एंगल करोगे, फिर क्या बोलोगे सर, ये अपॉन ये इज इक्वल्स टू ये अपॉन ये, और फिर ये पूरे ए बी को ट्वाइस बी एम लिखोगे, पूरे क्यू पी को ट्वाइस क्यू एन लिखोगे, करोगे आपस से एस ए एस से सिमिलर आपका आ जाएगा। ये वाला मैं करके नहीं दे रहा हूँ, आप लोग प्लीज़ खुद से कर लीजिएगा वो वाला, ठीक है। तो गाइस फट से इस चीज़ को अच्छे से एक बार देख के कुछ भी क्वेरी हो सॉल्व कर लीजिए, पूछ कर लीजिए अच्छे से, और साथ ही जो थर्ड सब पार्ट है उसको एक बार आप लोग खुद से सॉल्व कर लीजिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। This was a very nice question बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इस पर प्लीज इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। रादर अभी आगे जो आपको करा रहा हूँ ना, आई थिंक नेक्स्ट क्वेश्चन भी है मेरा क्वेश्चन नंबर 10, देखने दीजिए वो इंपॉर्टेंट वाला है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 10 कंपेरेटिवली वैसे तो सिंपल है, बट नहीं सिंपल नहीं है वैसे, आपने क्योंकि पहला सीख लिया इसलिए आपको थोड़ा सिंपल लग सकता है, बट बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें आपको एक और चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है। तो गाइस पहले आप लोग ये बेटा एक और चीज़, ये फिगर नहीं है उसका, प्लीज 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 कंफ्यूज मत होना, ये फिगर नहीं है उसका, फिगर खुद से बनाना है। क्वेश्चन का आप लोग गिवन टू प्रूफ डायग्राम और सोल्यूशन करने की कोशिश, कोशिश कीजिए। तो हिंट दे रहा हूँ, ये नीचे से ऊपर प्रूफ करना, पहले ये प्रूफ करना, फिर ये प्रूफ करना, फिर ये प्रूफ करना, ठीक है ना। चलो पॉज करो इसको भी और एक बार के लिए खुद से ट्राई कर लो। चलिए गाइस हम देखते हैं, हमको डायग्राम नहीं दिया हुआ, पहला टास्क का डायग्राम बनाना है। CD and GH are respectively the bisectors of angle ACB and EGF such that D and H lie on side AB and FE of triangle ABC and EFG respectively. इतने बड़े क्वेश्चन में, सॉरी, मुझे अभी तक तो सब ये समझा है कि दो ट्राइंगल से ए बी सी और एफ ई जी जो दोनों की दोनों सिमिलर दिए हुए आगे वैसे, तो पहले मैं सिर्फ दो सिंपल से ट्राइंगल बना रहा हूँ। देखो जब भी क्वेश्चन ना मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा तो मैं थोड़ा बड़ा डायग्राम बनाने की कोशिश कर लेता हूँ। क्या होता है इससे, कुछ नहीं, मेरे को बस मेरे को समहाउ मेरे को मेंटली अच्छा लगता है, मेरे को चीज़ें दिखना जल्दी शुरू हो जाती है। देखो ये दो ट्राइंगल्स हैं मेरे, देखो ट्राइंगल्स कौन से सिमिलर मेरे, ए बी सी और एफ ई जी है, ई एफ जी नहीं है। देखिए ये ए बी सी और एफ ई जी सिमिलर है, तो मैं नेमिंग अपने खुद के लिए वैसे ही कर रहा हूँ। देखो I could have named it as A B C E F G, but problem क्या था, ये वाला एंगल ये वाले एंगल से इक्वल होता था, ये वाला एंगल ये वाले एंगल से इक्वल होता था, और ये वाला इससे इक्वल होता था। बट क्योंकि मैंने क्वेश्चन पूरा ढंग से पढ़ा हुआ है तो मुझे पता है ए बी सी और एफ ई जी सिमिलर है ना मेरे, तो मैं जानबूझ के इसको एफ, इसको ई, इसको जी कर रहा हूँ। अब देखो क्या हो गया, ये वाला इससे इक्वल हो गया, ये वाला इससे इक्वल हो गया और ये वाला इससे इक्वल हो गया। देखने के लिए सॉर्ट ऑफ मेरे लिए सिंपल हो जाता है। डायग्राम पूरा बनने का है बेटा अभी अपना। अपने को दो ट्राइंगल जो दिए थे वो समझे। अब वापस देखो, C D and G H are angle bisectors of A C B, ठीक है, और ई एफ जी। तो जो सी डी है वो एंगल सी का बाइसेक्टर है, मतलब सर देखो ये मेरा एंगल बाइसेक्टर और डी यहाँ पे लाई कर रहा है, और वैसे ये जो है मेरा ये क्या था, जी क्या था, जी एच, वो इसका एंगल बाइसेक्टर है। देखो उसने आगे दिया है डी लाइज ऑन, क्या देखो, so that D is on side A B and H is on side F E, ठीक है। अब मुझे गिवन है ए बी सी और एफ ई जी सिमिलर है, चलो मैं गिवन तो लिख सकता हूँ ढंग से। देखिए मुझे गिवन में पहले एंगल बाइसेक्टर्स दिए थे, मतलब angle A C D equals to angle B C D. दूसरी चीज मुझे गिवन थी angle F G H equals to angle E G H, और एक और चीज क्या दी हुई थी मुझे, triangle A B C similar to triangle F E G. E F G लिखोगे पूरा गेम उड़ जाएगा आपका, ठीक है ना। ये वन और टू लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, गलती से लिख दिया मैंने। अपने को टू प्रूव में तीन चीज़ें हैं, टू प्रूव में भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ती ऐसी, तो मैं लिख लेता हूँ। C D by G H is equals to C D by G H is equals to A C by F G, A C by F G. Second क्या है बेटा मेरा, D C B, D C B similar to H G E. Third वाला क्या है बेटा सब पार्ट मेरा, D C A, D C A H G F था शायद से, एच जी एफ टी। हाँ बेटा ये चीज़ें मुझे प्रूव करनी है, ठीक है। अब देखो गाइस, वैसे मैं चाहता तो ऊपर से नीचे भी आ सकता था, मेरे को ये चीज़ जो करना है मुझे समझ गया था कोई दो ट्राइंगल का सी पी एस टी से होने वाला है वो, तो ये मैं करता था। ये ट्राइंगल था कुछ ए कहते हैं डी सी ए वगैरह कुछ चल रहा है मेरा, यहाँ से ये कुछ चल रहा है मेरा, क्या है एफ जी एच कुछ तो भी, तो बेसिकली मुझे ये प्रूफ करना है पहले, तो इसलिए मैं बोलता कि पहले ये प्रूफ करोगे तो उसे सी पी एस टी से ये आ जाएगा, फिर अपन ये कर लेंगे। देखो मैं क्या कहता हूँ, पहले तो अपन लोग ये प्रूफ करना शुरू करते हैं क्योंकि इसके सी पी एस टी के थ्रू ही मेरा ये फट से आने वाला है। तो देखो solution in triangle D C A and triangle H G F करने वाला हूँ मैं। रुक जाओ, उसके पहले अपने को ना जो गिवन के सी पी एस टी का जो चीज़ें काम में आने वाली वो देखना पड़ेगा। सॉरी, देखो पहले मैं मार्क कर तो कौन सा दो ट्राइंगल करने वाला हूँ, डी सी ए, तो याद है पिछला में जैसा मीडियन था, यहाँ पे वही चीज़ अपने को क्या किया हुआ है इसने, एंगल बाइसेक्टर जैसा दिया हुआ है, ठीक है। Is equal to, is similar to H G F, ये, ये, ये दो ट्राइंगल्स का मुझे सिमिलर करना है। अब देखो बच्चा, क्योंकि मुझे पूरे पूरे दोनों ट्राइंगल्स बड़े वाले जो है ए बी सी और एफ ई जी सिमिलर दिए हुए, तो मेरा ये एंगल और ये एंगल वैसे ही इक्वल होने वाला है तब। और दूसरा देखो, ये पूरा एंगल और ये पूरा एंगल भी इक्वल हो जाएगा। और फिर मैं क्या करूंगा बच्चा, आपको पता है कि उसमें फिर मैं बोलूंगा क्योंकि ये पूरे का हाफ ये इतना पार्ट है और ये पूरे का हाफ इतना पार्ट है, तो इक्वल हो जाएगा। सर नहीं समझा, चलो मैं करके दिखाता हूँ आप लोगों को क्या बोल रहा हूँ मैं। देखिए आपको क्या दिया गया है, triangle A B C similar to triangle F E G आपको गिवन है ना बेटा। अब यहाँ का एंगल ए और angle F implies angle A equals to angle F हो रहा है मेरा। सर कैसे हो रहा है ये, सी पी एस टी से हो रहा है मेरा। इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन मार्क कर लिया है, ठीक है। अब देखो यहाँ का एंगल सी और एंगल जी इक्वल हो रहा है। अब एंगल सी में जब पूरे नाम लिखना पड़ेगा तो angle A C B equals to angle F G E, ये भी बच्चा मेरा सी पी एस टी से हो रहा है। अब ये पूरे एंगल का ये एंगल बाइसेक्टर है, तो क्या ये पूरे एंगल को मैं ट्वाइस ऑफ ये वाला एंगल लिख सकता हूँ बेटा? हाँ, तो वही मैं कर रहा हूँ। तो देखिए implies twice angle A C D, और वैसे ये पूरा एंगल को मैं ट्वाइस ऑफ ये वाला एंगल लिख रहा हूँ equals to twice angle F G H, ठीक है। अब क्यों मुझे रीजन लिखना पड़ेगा बेटा, क्योंकि angle A C D equals to angle B C D and angle F G H equals to angle E G H मुझे गिवन था, ये लिखना पड़ेगा प्रॉपरली मुझे। अब जैसे ये हुआ मेरा टू और टू कट जाएगा, implies angle A C D equals to angle F G H हो जाएगा। ये इक्वेशन नंबर मेरी टू बन जाएगी। मतलब देखो अब ये वाला एंगल मेरा और ये वाला एंगल मेरा इक्वल हो गया है। अब देखो वन और टू के कारण दोनों एंगल्स मेरे ए ए से सिमिलर हो जाएंगे। अब देखिए फ्रॉम वन एंड टू मेरा triangle D C A similar हो गया ट्राइंगल एच जी एफ के बराबर बाय ए ए। देखो ये वाला एंगल ये वाला एंगल से इक्वल हो गया और ये वाला पूरा का पूरा एंगल ये वाले पूरे पूरे एंगल से इक्वल हो गया, तो मेरे दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो गए बाय ए ए। मेरा ये प्रूव हो गया। अब सी पी एस टी से मैं ये लिख सकता हूँ, देख लीजिए सी डी बाय, ये देखिए C D by G H is equals to A C by F G, C D by G H is equals to A C by F G C P S T, ये भी प्रूव हो गया। अब नेक्स्ट चीज मुझे क्या करनी है बच्चा, मुझे ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल सिमिलर प्रूव करना है। बेटा जैसा पिछला क्वेश्चन था ना एग्जैक्टली वही क्वेश्चन है बस बेटा, बस अब जैसा आपने यहाँ पे ये वाले एंगल्स को लिया था, अब आपको ये ये और ये एंगल को लेना पड़ेगा, समझा। तो बेटा थर्ड पार्ट यानी जो रादर इस क्वेश्चन के लिए सेकंड पार्ट है, वो चीज़ को आप खुद से सॉल्व करो पॉज करके, ठीक है। और ये क्वेश्चन को निपटाओ फट से। चलो इसको करो यहाँ पे पॉज और इसको भी निपटा दो फटाक से। चलो गाइस अब ये वाला क्वेश्चन भी हो गया है, ये question number I think the tenth, अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे हम लोग आने वाले हैं। अब गाइस ये सिक्सटीन क्वेश्चन के साथ ही में हम लोग दो और एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने वाले हैं, सिमिलर पैटर्न में करेंगे। यही ज़्यादा सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन है बच्चों, दो जो सिमिलर क्वेश्चन करेंगे बहुत सिंपल से। फिर ये तीनों क्वेश्चन हम नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है areas related to, areas of similar triangles का, उसमें भी ऐसा ही कुछ क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है। पहले आप लोग पॉज करके question, diagram, given to proof सब कुछ करके रखो प्लीज। इसके साथ दो नहीं तीन और क्वेश्चन करेंगे सॉरी इसके जैसे, ठीक है ना। देखो पहले अपने को डायग्राम बनाना पड़ेगा। हमें क्या दिया हुआ है, A D and P M are medians of triangle A B C and P Q R. तो ये तो समझ में आएगा, दो ट्राइंगल्स है ए बी सी और P Q R, A B C P Q R, A D median है मेरा और पी क्या है बेटा वो, पी एम भी मेरा मीडियन है, ठीक है। देखो गिवन क्या क्या है मुझे, D B B D sorry B D equals to D C और Q M equals to M R. और भी कुछ गिवन है क्या देख लेते हैं। ट्राइंगल भी सिमिलर दिया हुआ है ए बी सी और पी क्यू आर, ठीक है। Triangle A B C similar to triangle P Q R. मेरा टू प्रूफ क्या है, मुझे प्रूफ करना है A B by P Q, A D by P M, A B by P Q equals to A D by P M करना है। तो बेसिकली देखो बच्चा, ये दो ट्राइंगल को अगर सिमिलर करूंगा मैं, मतलब ये वाले ए बी डी मतलब ये, ये वाले ट्राइंगल को और पी क्यू एम मतलब ये वाले ट्राइंगल को, तो मेरा आंसर आना शुरू हो जाएगा। ये अब भी तो किया था हम लोगों ने, परफेक्ट, ये अब भी किया था बेटा। देखो कैसे करें, आप फट से बता दे रहा हूँ आपको। पहले आपको दोनों बड़े ट्राइंगल सिमिलर पता है तो ये इक्वल टू ये आपको लेना पड़ेगा, ठीक है, वो हो गया। फिर ये अपॉन ये इक्वल्स टू आप ये अपॉन ये लोगे, जैसे ही होगा। फिर आप बी, देखो क्या करोगे मैं बता रहा हूँ आपको, A B by P Q equals to आप लोग करोगे क्या, B C by Q R. कैसे करोगे बेटा, तो सी पी एस टी से ही। फिर बी सी की जगह पे आप ट्वाइस बी डी लिखोगे और क्यू आर की जगह पे आप ट्वाइस क्यू एम करोगे, फिर ये टू टू कट जाएगा। तो basically A B by P Q equals to B D by Q M हो जाएगा बेटा आप लोगों का। अब जैसे ही ये चीज़ हो गया आप लोगों का, फिर आपको क्या हो जाएगा, देखो ये अपॉन ये इक्वल्स टू ये अपॉन ये, और ये छोटू छोटू एंगल्स अपने इक्वल थे। दोनों ट्रायंगल कैसे सिमिलर हो जाएंगे मेरे बेटा, वो हो जाएगा हमारे एस ए एस से सिमिलर। फिर सी पी सी टी लिखोगे, सी पी एस टी लिखोगे ना, तो आपका ये अपॉन ये वाला रेशियो आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। प्लीज गाइस आपसे रिक्वेस्ट है एक बार खुद से इसको करना है आप लोगों को, ठीक है। तब स्टार्ट हो जाओ, तब तक मैं ये इरेज कर रहा हूँ सब चीज़ें, ठीक है ना, अंडू किए जा रहा हूँ, आप लोग प्लीज़ स्टार्ट हो जाइए करना क्वेश्चन को सॉल्व। चलो यहाँ पे पॉज करो इसको और फटाक से मुझे सॉल्व करके दो। सोल्यूशन देखो, मुझे पता है triangle A B C similar है ट्राइंगल पी क्यू आर के, मुझे गिवन है। तो इसका आंसर मुझे क्या मिल रहा है बच्चा लोग, मुझे इसका आंसर मिल रहा है, हाँ sorry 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 sorry, angle B equals to angle Q मिल रहा है मुझे सी पी एस टी के, ये हो गया एक। दूसरा क्या मिल रहा है मुझे, A B by P Q equals to B C by Q R, ये भी मेरा सी पी एस टी से है। अब मैं बेटा बी सी और क्यू आर को क्या लिख सकता था, ये देखिए A B by P Q तो ठीक है, बी सी को मैं ट्वाइस बी डी और क्यू आर को मैं ट्वाइस क्यू एम लिख सकता था। क्यों बेटा, कि B D equals to D C and Q M equals to M R मुझे गिवन थे। तो ये टू टू कटा, तो A B by P Q equals to B D by Q M हो गया मेरा। ये इसको मैंने टू मार्क किया। अब इक्वेशन वन और टू से मेरे दोनों ट्रायंगल सिमिलर आ गए। फ्रॉम वन एंड टू, देखो यहाँ का बी यहाँ के क्यू से, यहाँ पे ए है, जो बी ए, तो यहाँ पे क्यू का मेरे को पी लिखना पड़ेगा ना, हम्म, बी ए ये पी क्यू, यहाँ पे क्या था डी था शायद से, और यहाँ पे क्या आने वाला है मेरा एम। ये दोनों ट्रायंगल्स मेरे सिमिलर हो गए। तो कैसे हो गए, एस ए एस से सिमिलर हो गए। अब देखो सी पी एस टी से A B by P Q equals to B D by Q M, B, B D था ना मेरा, देख लेता हूँ, A B by P Q equals to A D by P M करना, sorry equals to A D by P M, A D by P M C P S T, ये हो गया मेरा और प्रूफ हो गया। बेटा स्कूल वाले क्या कराते हैं ना, वो सीक्वेंस में जाते हैं तो आपको रिलेशन समझते नहीं रहे, ये तो एग्जैक्ट क्वेश्चन मैं कर चुका हूँ, रादर एक छोटा वर्जन है पिछले वाले जो क्वेश्चन अपन ने किया उसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको ऐसे ही कराने लो जो और छोटा वर्जन है जो पहले क्वेश्चन किया उसके जैसा ही चलने वाला है, ठीक है। तो गाइस पहले फटाक से आप लोग ये क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। वैसे I hope आप लोगों का मेजर लोगों का खुद से हो ही गया था, पर इसको एक बार पॉज करके आप लोग सॉल्व कर लो जिनका नहीं हुआ था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है सर? अब ये एग्जैक्टली यही क्वेश्चन है, सिर्फ अब ये मीडियन की जगह पे आप लोगों को क्या, क्या लिखना है, क्वेश्चन लिखना पड़ेगा पूरा, ठीक है ना। आर एंगल बाइसेक्टर्स, क्या लिखना पड़ेगा आपको, आर एंगल बाइसेक्टर्स, ठीक है। एक बार पॉज करो, क्वेश्चन लिखो आप लोग ढंग से, ठीक है। क्वेश्चन को खुद से लिखना है पूरा इतना, वहीं पे आप एनसीईआरटी में गोदागादी मत करना। क्वेश्चन लिखो नए पेज पे, गिवन टू प्रूफ करो। आप लोगों का ये क्वेश्चन एग्जैक्टली ये आई, हाँ ये वाले क्वेश्चन, ये टेंथ क्वेश्चन जैसा ही है, ठीक है ना। चलो फटाक से सिक्सटीन्थ क्वेश्चन को पॉज करके पूरा का पूरा सॉल्व करो।
चलेगा इस। अब क्या हुआ है क्वेश्चन में बच्चा इस बार, अब ये दोनों साइड्स इक्वल नहीं है बच्चा मेरे इस बार। चलिए काम करो, नाइस नहीं कर रहा यार, गंदगी यहाँ पे नहीं। ये देखिए हमारा ये ए बी सी और ये कुछ पी क्यू आर ट्राइंगल है, A B C P Q R, ये दो ट्राइंगल्स हैं। गिवन में मुझे क्या है, ए डी यानी एंगल बाइसेक्टर था मेरा, मतलब ये और ये मेरे इक्वल है, और साथ ही साथ में मेरा ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, मतलब गिवन है मुझे angle B A D equals to angle C A D, ठीक है, एंगल पी नहीं, पी नहीं, Q P N, Q P N equals to angle R P N मुझे ये गिवन है। और क्या गिवन है, triangle A B C similar to triangle P Q R मुझे गिवन है। मेरा टू प्रूफ क्या है, A B by P Q equals to A D by P N, मुझे ये चीज़ प्रूफ करनी है, ठीक है। अब वही देखो, पहले तो ये एंगल बी और एंगल क्यू मैं इक्वल ले सकता हूँ, कैसे सर? बेटा बताया था ना सी पी एस टी था। देखो सोल्यूशन मेरा, अ, triangle A B C similar to triangle P Q R, मुझे ये सब चीज़ें गिवन है, which implies यहाँ का एंगल बी यहाँ के एंगल क्यू के बराबर हो जाएगा, सी पी एस टी। ये क्वेश्चन नंबर वन मार्क कर लिया। अब यहाँ का एंगल बी ए सी मतलब ये पूरा एंगल यहाँ के एंगल क्यू पी एन के बराबर है, equal to angle Q P R, sorry Q P R के बराबर है, अगेन सी पी एस टी। अब बी ए सी को मैं ट्वाइस बी ए डी लिख सकता हूँ, twice angle B A D, और वैसे यहाँ पे twice angle Q P N, क्यों बेटा देखो angle B A D equals to angle C A D और साथ ही साथ में angle Q P N equals to angle R P N, मुझे पता थे इक्वल थे, ये गिवन था। अब यहाँ से टू और टू कटेगा मेरा, तो implies angle B A D equals to angle Q P N हो जाएगा। किस कारण से बेटा, ये तो ये किस कारण से नहीं, इसको इक्वेशन नंबर टू मार्क कर लूंगा। अब इक्वेशन वन और टू से मेरे दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाएंगे, फ्रॉम वन एंड टू मेरा A B D triangle A B D similar triangle P Q N हो जाएगा बाय ए ए। अब देखिए सी पी एस टी से मेरा क्या हो जाएगा, A B by P Q equals to A D by P N, ये कैसे हो गया सी पी एस टी। यही तो मुझे प्रूफ करना था। बेटा सब क्वेश्चन तीन तीन मार्क के पूछे जाते थे, वो छोटे छोटे से, आपने क्योंकि पहले वाले क्वेश्चन में थोड़ी मेहनत की थी इसलिए आपको कितना ईजीली ये जम रहा है। तो करो इसको पॉज और इसको भी कर लो फटाक से आप लोग सॉल्व। ये हो गया। अब एग्जैक्ट सिमिलर पैटर्न पे आपको एक और क्वेश्चन देता हूँ मैं, पहले इसको हटाना पड़ेगा। अब वो जो मीडियन था, अब इसके बाद में हम लोग इसको ऑल्टीट्यूड लिखने वाले हैं। क्या लिख रहे हैं बेटा हम लोग, ऑल्टीट्यूड। ये सबसे ईजी है, इसमें तो कोई सरदर्द नहीं होने वाला है। ऑल्टीट्यूड मतलब परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। चलो ट्राई करो बेटा, इसको पॉज करो और इसको ट्राई कर लो। चलिए इसका सोल्यूशन बताता हूँ आपको।
देखिए A B C P Q R, ठीक है, ये अपने को ऑल्टीट्यूड्स दिए हुए बेटा, ठीक है, ये कुछ डी था शायद और ये एन था। गिवन में क्या क्या है मुझे, मुझे दिया हुआ है angle A D B equals to 90, angle P N Q B equals to 90 है मेरा, और triangle A B C similar to triangle P Q R, ये सब मुझे गिवन है। मेरा टू प्रूफ क्या है, A B by P Q equals to A D by P N, मुझे ये चीज़ को प्रूफ करना है। अब देखो सोल्यूशन में सिर्फ ये एंगल इक्वल्स टू ये एंगल और ये एंगल और ये एंगल तो पैसे मुझे इक्वल पता है, दोनों को करूंगा तो ए से दोनों ट्राइंगल्स मेरे सिमिलर वैसे ही हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो solution, triangle A B C similar to triangle P Q R, ये मुझे गिवन है, तो implies angle B equals to angle Q, मेरा ये भी इक्वल हो जाएगा, क्यों, सी पी एस टी से, ये मेरा इक्वेशन 1 हो जाएगा। अब ऐसे देखो angle A D B equals to angle P N Q each 90 मुझे पता है, ये दो भी हो जाएंगे। अब इन दोनों के कारण मेरा triangle A B D similar to triangle P Q N हो जाएगा, बाय ए ए से हो जाएगा। अब जैसे ये हुआ तो सी पी एस टी से क्या हो जाएगा मेरा A B by P Q equals to A D by P N by C P S T. ये 2 मार्क का ही है, ठीक है, इसको इतनी इज्जत नहीं मिलती, ये सिर्फ सिर्फ 2 मार्क का है, समझा ना। I hope आप लोगों का आ गया था। अब ये वाले क्वेश्चन को भी आप लोग पॉज करके एक बार सॉल्व कर लीजिए। चलिए अब आज का लास्ट क्वेश्चन जो मैं कह रहा था, ये देखिए, ये क्वेश्चन सिंपल है बेटा, ये क्वेश्चन एक्चुअल में ना प्रूफ करने के लिए पूछ सकता है, साथ ही इसके ऊपर एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाता है आपको, कि आपको डेटा दिया हुआ जाएगा, आपको सॉल्व करना पड़ेगा, वो 1 मार्क 2 मार्क का आता है। क्वेश्चन देख लो, जो एप्लीकेशन बेस्ड वाले अपन बाद में देखने वाले, ठीक है ना। चलो इसको एक काम करो, पहले पॉज करो, क्वेश्चन को लिख लो आप लोग। अब गाइज मुझे ना ये तीन चीज़ें तो फट से प्रूफ कर लूंगा मैं, कैसे सर, ये क्या सी पी एस टी से, बट उसी चीज़ को मुझे इसके बराबर भी प्रूफ करना है, जो अगेन सिंपल है। देखो मैं दो ट्राइंगल्स है, ये है मे बी ए बी सी, ये है मे बी पी क्यू आर, ठीक है। अब देखो मैं डायरेक्ट सोल्यूशन लिख रहा हूँ, आप गिवन टू प्रूफ लिख लीजिएगा। मुझे सोल्यूशन में पता है A B by P Q equals to B C by Q R equals to A C by P R होता है मेरा। किसके कारण होता है बेटा वो? सी पी एस टी के कारण होता है मेरा। बेटा इसी रेशियो को मैं कुछ के अभी के लिए मान के चल रहा हूँ, ठीक है ना, कुछ स्मॉल के, ठीक है, where k is any positive number, ठीक है। इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 मार्क कर दिया। अब देखो मेरा क्या A B by P Q equals to K होने वाला है मेरा, तो मैंने वो देखो, मैंने लिखा A B by P Q equal to K है मेरा, तो इम्प्लाइज ए बी की वैल्यू के टाइम्स पी क्यू हो जाएगी मेरी। वैसे को B C by Q R भी मेरा के के बराबर होने वाला है, मतलब B C is equal to K times Q R भी हो जाएगा मेरा। वैसे A C by P R भी के के बराबर होने वाला है, A C by P R equal to K, तो इम्प्लाइज ए सी की वैल्यू के टाइम्स पी आर हो जाएगी मेरी। अब देखो बेटा, मैं ये तीनों इक्वेशंस को ऐड कर रहा हूँ सिंपल सा, ठीक है ना, which implies A B plus B C plus A C की value K times P Q plus K times Q R plus K times P R हो रही है। अब देखो ये A B plus B C plus A C is equal to, ये के कॉमन निकला मेरा, P Q plus Q R plus P R हो गया। A B plus B C plus A C की वैल्यू मतलब perimeter of triangle A B C हो रहा है, यानी perimeter triangle A B C equal to K times, ये क्या हो रहा है बेटा, perimeter triangle P Q R. अब ये इसको यहाँ भेज दिया मैंने, तो perimeter triangle A B C upon perimeter triangle P Q R की वैल्यू के के बराबर हो गई। ये मेरा इक्वेशन नंबर टू मार्क कर दिया मैंने। अब देखो गाइस, ये पूरी की पूरी चीज़ें मेरी के के बराबर थी और ये चीज़ भी मेरी के के बराबर है, तो दोनों इक्वल मेरी इक्वल इक्वेट मैं कर लूँगा। तो फ्रॉम वन एंड टू, वन क्या आता मुझे A B by P Q equals to B C by Q R equals to A C by P R था, और मुझे टू के के बराबर में क्या था, perimeter triangle A B C upon perimeter triangle P Q R होना था। समझाई? ये चीज़ मुझे प्रूफ करनी थी। गाइस मैं जानता हूँ थोड़ा सा भारी था आज का सेशन, लंबा भी था, बट बेटा आप लोगों ने मेजर चीज़ें अब जो चैप्टर में डिफिकल्ट होती है वो आपने क्लियर कर लिया, एटलीस्ट ये एक्सरसाइज की। अब दो और क्वेश्चन जिसके लिए मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में दूंगा, वो दोनों क्वेश्चन कहते हैं इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ सिमिलर दिखने में लगते हैं पर बहुत ज़मीन आसमान का फर्क है, इसलिए उसका डेडिकेटेडली एक अलग वीडियो मैं बनाता हूँ, ठीक है। तो गाइस पहले तो इसको आप लोग एक काम करो, पॉज करके इसको सॉल्व कर लो। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Bye guys.